श्री शद्गुरो महाराज की जय शंद्शद्गुरो महर्शी में प्रमहन्स जी महाराज का प्रवचन विश्यों का अफ़ोग किस रूप में इस प्रवचन का तीसरा भाग आप लोग जब जगने से सोने के लिए कोशिश करते हैं तो एक अवस्था आती है जिसको तंद्रा कहते हैं उस समय शरीर कमजोर होता जाता है शक्ति भीतर की ओर खीशती जाती है उस समय कुछ सुनते हैं और कुछ भूलते हैं किसी इंद्री का वहाँ स्वाद नहीं है अंदर सरकाव में चैन मालूम होता है सोने के समय मन की चंचलता छोटती है यदि मन में कोई चिंता लगी हो तो निंद नहीं आवेगी सोने के समय अंदर प्रवेश करते समय सब ख्याल छोटते जाते हैं एक चैन मालूम होता है यह तो स्वभाविक सब को होता है जो कोई भजन करता है उसको विचित्र आनंद मालुम होता है संत कविर सहाब ने कहा है भजन में होत आनंद आनंद भर्षत भीशत अमी के बादल भीजत है कोई संत जो अंतर की ओर चलता है वह संसार की ओर से छोडता है जो संसार की ओर से छोडता है वह परमात्मा की ओर जाता है जो उस दस्वें द्वार से गुजरता है वह मोक्ष की ओर जाता है वह भक्ति करता है दस्वें द्वार की ओर जाना भक्ति करनी है जिसने इस मनुष्य शरीर को पाकर अपना परलोग नहीं सुधारा वह दुख पाता है परलोग दो तरह के होते हैं एक स्वरगादी और दूसरा मोक्ष यहाँ परलोग स्वरगादी के लिए है इसलिए भगवान सी राम ने कहा, सो परत्र दुख पावई, सिर धुनी धुनी पच्छताय, काल ही, कर्म ही, इश्वर ही, मिथ्या दोस लगए, अर्थात जो मनुष्य शरीर पाकर अपना कल्यान नहीं कर लेते हैं, वे अंत में दुख पाते हैं, और सिर धुन धुन कर पच् वे काल कर्म और इश्वर को जोट ही दोस देते हैं, इश्वर की बड़ी क्रिपा है, कि मनुष्य का सरीर मिला है, इश्वर की विशेश क्रिपा को आप प्राप्त कर सकते हैं, जब आप परमात्मा का भजन कीजिए, काल आपके अधिकार में है, समय को सो कर, बैठ कर खोश स सकते हैं, कुछ काम करके बिता सकते हैं, इश्वर भजन करके बिता सकते हैं, समय किसी को कुछ करने में रोकता नहीं है, कर्म का भी दोस देना बेकार है, अपने प्रारब्द को अपने से ही बनाना होता है, इसलिए काल कर्म इश्वर को दोस देना उचित नहीं, फिर के अंत में दुख ही होता है विशह शुक से अपने को निवरित करो श्वर्ग शुक का लालच भी छोड़ो पस्वों के शरीर में भी इंद्रियों के शुक का भोग है मनुश भी यदि इंद्रियों के भोगों में बढ़ते तो पसु से क्या विशेशता हुई भगवान राम ने कहा पंच विश्यों से पर पदार्थ के लिए चेश्टा करो अर्थात परमात्मा को प्राप्त करने कहा भगवान राम ने कहा नर्तन पाई विशय मन देही पल्टी सुधा ते सठ विश लेहीं ताही कभ हूं भल कहाई न कोई गुंजा ग्रहई पारस्मनिक होई मनुष्य शरीर पाकर जो विशय में मन लगाता है वह अमरित छोर कर विश लेता है आगे भगवान से राम कहते हैं आकर चारी लाख चोरासी जोनी भ्रमत यह जिव अविनासी अंडज पिंडज स्वेदज और उसमज इन चार खानियों में 84 लाख योनिया हैं माया की प्रे नासी जीव भुमा करता है मनुष्य चोरासी लाख योनियों को भोगते हुए आया है इसलिए इससे छोटने का उपाय करो इससे छोटने का उपाय है वायू नव और मल्ला इस्वर की किरपा शनमुख मरूत या अनुकूल पवन है अनुकूल इसलिए कि नव को पस्षिम ज जाता है यदि पूरवया हवा चल पड़े तो वह हवा उसको पूरव की ओर जाने से रोकती है उस नव पर मल्ला पाल टांग देता है तब नव भाठे से सीरे की ओर चली जाती है मनुष्य शरीर नव है इस्वर की किरपा अनुकूल वायू है और सद्गुरु मल्ला है सद् ग्यान में बढ़ते जो दूसरों को सद ग्यान देता हो शत्य श्वरोप परमेश्वर का भजन करता हो और दूसरों को भजन करने का प्रेरण देता हो मुक्ति मारग जानते, शाधन करते नीत, शत्चित जग में रहते, दीन दीन अधिक विराग प्रेम शत्संग्षों करते, डिट ग्यान समुझाय बोध दे, कू बुद्धी को हरते, संसय दूर बहाय, शंत मत अस्थिर करते, में ही ये गुंधर जोई, गुरु सोई सत्चित, मुक्ति मारग जानते, शाधन करते नित, सद्गुरु मला है, जो इन साज समानों को पाकर अपना कल्यान नहीं कर लेते हैं, वे कृत निंदक, मंद मती और आत्म हत्या के दोस्ट को पाते हैं, इसलिए लोगों को चाहिए कि भगवान सी राम के उबदेश को मानें और विशय छोर कर निर्विशय की पोर चलें, इस परवचन का चोथा अंतिमभाग अगले परवचन पाठ में, परम पुझ गुर्देव का यह परवचन, पुरेणिया जिलान तर्गत, महर्शी मेही नगर, कुशा तेलियारी ग्राम में दिनां 28.1955 निश्मी को अपराहन कालिन सस्रेंग में हुआ था, श्री शद्गुरु महारा जे की जे